Chandra Institute के यूट्यूब चैनल पे मैं आरपी मिश्रा दोस्तों आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज का यह क्वेश्चन फिर से दोस्तों सीटीटी। दोस्तों देखिए, पिछले कुछ दिनों से आपको लगातार ओरिजिनल क्वेश्चंस दिखाने की कोशिश कर रहा हूं मैं कि मतलब रियल में किस तरह होना चाहिए पेपर। तो मुझे यकीन है आपको मज़ा आ रहा है। दोस्तों तमाम एग्जाम के पेपर से निकाले गए हैं सीटीटी के कुछ क्वेश्चन। अगले दो तीन दिनों तक ऐसा चलता रहेगा और लास्ट में आप उसी निष्कर्ष पर आएंगे कि जो क्वेश्चन मैं खुद लिख के आपको करा रहा था वो इससे ज़्यादा स्ट्रांग थे। कल से मैं अपने क्वेश्चन फिर से क्रिएट करना शुरू करूँगा, पर मैं बीच में से, और हाँ एक प्रश्न का मैं जवाब देना चाहूँगा। आप में से कुछ लोग कह रहे हैं कि सर जूनियर के लिए भी कराइए। मेरी बाबू बात सुनिए, जो आप एक क्वेश्चन देख रहे हैं बच्चा लोग, उसमें ये क्वेश्चन मिक्स है, इसमें टेट भी, I mean CTET primary भी है और जूनियर भी है। दूसरी बात बेटा ये आप जान लें कि आपका जो प्राइमरी और जूनियर दोनों का साइकोलॉजी का सिलेबस है वो दोनों का सेम है दोस्तों, तो इसलिए आपको टेंशन, देखिए साइकोलॉजी एक सब्जेक्ट है, देखिए आपको हिंदी, साइकोलॉजी, संस्कृत, इन चीज़ों में आपको कोई टेंशन नहीं दोस्तों जूनियर के लिए, क्योंकि दोनों ये तीनों लगभग सेम है। आपको देखिए कॉम्बिनेशन, जिसका मैथ और साइंस का कॉम्बिनेशन है, जिसका सोशल साइंस का कॉम्बिनेशन है, बस आपको वही करना होगा अलग से। In psychology you guys do, you guys need not to get worried about, आपको किसी प्रकार की चिंता करने की ज़रूरत नहीं दोस्तों। I am completely with you guys, आपके साथ हूँ मैं। मैं आपको जोश से पढ़ा रहा हूँ, प्रेरित होकर पढ़ा रहा हूँ, किसी खाना पूर्ति को नहीं कर रहा हूँ दोस्तों। मैं देखिए दोस्तों, जो भी देखिए दोस्तों, मैं नहीं कहता मेरे पास बहुत ज्ञान है, मैं लगातार आपको वीडियोज़ में कहता हूँ मैं बहुत ज़्यादा ज्ञानी नहीं हूँ दोस्तों, पर मुझे जितना मालूम है वो मैं, देखिए मेरा एक ही प्लस पॉइंट है, मेरी स्ट्रेंथ है, मुझे जितना ज्ञान है मैं उतना आपको पूरा देने की कोशिश कर रहा हूँ, उड़ेड़ने की कोशिश कर रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की प्रैक्टिस। सीबीएसई द्वारा अपनाए गए प्रगतिशील शिक्षा के कार्यक्रम के प्रतिमान में बच्चों का समाजीकरण जिस प्रकार से किया जा सकता है उससे उनको क्या अपेक्षा कर सकते हैं आप। अब दोस्तों देखेंगे ऑप्शन। तो दोस्तों देखिए, आप कह रहा है कि जो प्रगतिशील शिक्षा का जो सिस्टम है किसका, सीबीएसई का, उसके अनुसार आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। थोड़ा और छोटा करता हूँ, देखेंगे दोस्तों थोड़ा छोटा हो रहा है, पर मैं चाहता हूँ थोड़ा जगह रहे। तो लेट्स गो क्वेश्चन नंबर देखते हैं। तो अब चलेंगे ऑप्शन ए, वे समय नष्ट ना करने वाली सामाजिक आदतों प्रकृति का त्याग कर दें। ओहो हो, किस प्रकार अच्छी श्रेणियों को पाई जा सकती है। बी, वे सामूहिक कार्य में सक्रिय भागीदारिता का निर्वाह करें तथा सामाजिक कौशल सीखें। बी, वे बिना प्रश्न उठाए नियमों को स्वीकार करें। डी, किसी प्रकार की सामाजिक पृष्ठभूमि होते हुए भी अस्वीकार करें कि उन्हें विद्यालय द्वारा जो प्रदान किया गया है। दोस्तों अब एक एक ऑप्शन को आप ध्यान से देखें। देखो तो मैंने आपको प्रगतिशील शिक्षा का एक ही मेल शब्द बता दिया था दोस्तों, और वही देखिए कैच वर्ड पकड़िए दोस्तों। मुझे यकीन है फिर से आप कमेंट्स करेंगे व्याख्या कैसी लग रही है। दोस्तों मैंने आपको कैच वर्ड बताया कि शिक्षा पर्वत पे जाके नहीं मिलेगी, शिक्षा कोने में बैठ के नहीं मिलेगी। शिक्षा शिक्षा के लिए आपस में बात विवाद करना पड़ता है, आपस में जितनी चर्चा करेंगे ज्ञान उतना ही बढ़ेगा।
वास्तविकता से भागकर रट्टा मारना केवल अंक लाना नहीं है शिक्षा। बिना आवाज उठाए क्या कह रहा है कि आप अगर टीचर गलत पढ़ा रहा है तो भी मत बोलिए, बस आप ना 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 सर तो बहुत ज्ञानी है, ब्रह्मा जी हैं, वे गलत नहीं पढ़ा सकते। यार ऐसी पढ़ाई का क्या मतलब है। सी भी रॉन्ग है दोस्तों। किसी भी प्रकार की सामाजिक पृष्ठभूमि होते हुए सब स्वीकार करें जो विद्यालय में। भाई मैं यूपी से आता हूँ, अगर जिस विद्यालय में जाता हूँ वहाँ मेरे पृष्ठभूमि का मजाक उड़ाया जाएगा, मैं वहाँ क्यों पढ़ूंगा। डी इज रॉन्ग दोस्तों, वही उत्तर है दोस्तों, उठा के देखिए ना। बीफ बॉम्बे, एक बार हटाता हूँ फिर से आपको लगाता हूँ, देखते हैं। Beef Bombay is the right answer. वे सामूहिक, भाई भाई कैसे होगा प्रगतिशील शिक्षा जब आपस में मिलजुल कर, देखिए ना सीधा सीधा लिखा है, सामूहिक कार्य में सक्रिय भागीदारिता का निर्वाह करें और सामाजिक कौशल सीखें। दोस्तों मुझे यकीन है आप समझ गए होंगे, पहले का उत्तर है बी। निम्नलिखित में से कौन सा, बड़ा करेंगे अब आप देख सकते हो, निम्नलिखित में से कौन सा वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत पर आधारित है? ऑप्शन ए सक्रिय अनुकूलन, ऑप्शन बी पारस्परिक शिक्षण, ऑप्शन सी संस्कृति निरपेक्ष संज्ञानात्मक शिक्षण, ऑप्शन डी अंतर्दृष्टिपूर्ण अधिगम। प्लीज उत्तर भेजिए आप लोग। यस तो दोस्तों अब अब एक बार आपको ध्यान देखिएगा, इसमें आज आपको मुझे बड़ी हंसी आ गई एक बात पर, आपको मैं एकदम बातें करता हूँ, मैं दोस्तों लेक्चर इसलिए रहता हूँ जैसे हम मैं आप, आप आपसे आमने सामने क्लास में बात कर रहा हूँ, और ऐसे ही मैं क्लास में पढ़ाता भी हूँ, जो मेरे बच्चे ऑनलाइन देख रहे हैं जानते हैं, मैं थोड़ा ढोगीपन नहीं रखता दोस्तों। मेरा ये कहने मतलब बच्चों से जितना आप टॉकेटिव रहेंगे, जितना ही मिक्स रहेंगे, उतना ही बेहतर शायद आप टीच कर पाएंगे। आप भी टीचर बनने के बाद इसे ट्राई करें दोस्तों। अब इसके एक एक ऑप्शन को देखें दोस्तों। सक्रिय अनुकूलन सिद्धांत है दोस्तों किसका? स्किनर का, जो कि हमारा उत्तर नहीं हो सकता दोस्तों, ऑप्शन ए हमारे पास नहीं है। अंतर्दृष्टि, देखिए आपको बताना है कि आपको एक सेकंड में उत्तर हटा सकते हो। कोहलर का सिद्धांत सूझ के सिद्धांत का दूसरा नाम है अंतर्दृष्टिपूर्ण अधिगम, जो कि रिजेक्ट है दोस्तों। संस्कृति निरपेक्ष, धर्म निरपेक्ष क्या होता है कि जो धर्म से स्वतंत्र हो, तो संस्कृति निरपेक्ष क्या हुआ दोस्तों? जिससे संस्कृति का कोई लेना देना ना हो। और दोस्तों वाइगोत्स्की के सिद्धांत का क्या नाम है, ऊपर लिखा है देखिए, सामाजिक सांस्कृतिक विकास का सिद्धांत। भैया जब संस्कृति ही हटा दोगे तो वाइगोत्स्की ही हट जाएगा। सही उत्तर है दोस्तों परस्पर क्या होता है, जब लोग आपस कहते नहीं भैया परस्पर लेन देन हो रहा है, तो जब आपस में बातचीत होगा तभी तो सामाजिक सांस्कृतिक विकास का सिद्धांत आएगा। तो दोस्तों द राइट आंसर इज, फिर से हटा के ताकि आप स्क्रीनशॉट ले पाएं, the right answer is guys B for Bombay. मुझे यकीन है दोस्तों आप इसे समझ गए हैं, प्लीज एक बार कमेंट करके आप समझ रहे हैं। और let's go to question number three. एक शिक्षिका, ध्यान से देखेंगे, जैसा मैंने आपको लास्ट टाइम एक क्वेश्चन मैंने बना के आपको दिखाया था, एक शिक्षिका अपनी कक्षा में कहती, मैंने दोस्तों वही किया, मैंने पेपर के क्वेश्चंस के प्रोटोटाइप सेकंड सैंपल बना दिया है।
पर उससे ज़्यादा गंभीर है क्वेश्चंस। एक शिक्षिका अपनी कक्षा से कहती है कि सभी प्रकार के कार्य का निर्माण इस प्रकार किया गया है कि प्रत्येक विद्यार्थी अधिक प्रभावशाली ढंग से सीख सके, अतः सभी विद्यार्थी बिना किसी अन्य की सहायता से अपना कार्य पूरा करें। यह कोहलबर्ग के किस नैतिक विकास के चरण की ओर संकेत करता है? दोस्तों याद करिए, मैंने आपको, अब मैं आपको ये पॉइंट दिखा रहा हूं दोस्तों। मैंने लास्ट टाइम आपको क्या बात कहा था कि लॉरेंस कोहलबर्ग की जो दूसरी अवस्था है उसका नाम है नैतिक रूढ़िवादी या परंपरावादी अवस्था दोस्तों, और उसके दो उपचरण हैं, अच्छा लड़की और अच्छा लड़का अवस्था। दूसरा उसका जो दूसरा उपचरण है उसे कानून और व्यवस्था अवस्था कहते हैं। मैंने क्या बोला था कि अच्छा लड़का लड़की में क्या कहते हैं, पापा क्या कहते हैं, बेटा शर्मा जी के बेटे जैसा बनो। पापा चाहते हैं कि हम दूसरों का अनुकरण करें, पर हम क्या चाहते हैं कि हम दूसरों का अनुकरण क्यों करें, हम अपना काम खुद करेंगे। तो यहाँ शिक्षिका क्या चाह रही है कि बच्चे बिना किसी, मैं थोड़ा इसको नीचे कर रहा हूँ ताकि आप थोड़ा सा क्वेश्चन देख पाओ। देखिए, बिना किसी की सहायता के, अब आप देखिए कैसे आप उत्तर पकड़ते हैं। अतः सभी विद्यार्थी बिना किसी अन्य की सहायता से अपना कार्य पूरा करें दोस्तों। तो आप समझ ही गए होंगे इसका उत्तर है आत्मनिर्भर होकर काम करना। Law and order stage, A for America is the right answer. Let's go to question number four. चौदह वर्षीय, फिर से देखिए दोस्तों सीटीटी मजेदार क्वेश्चन पूछता है आपको। एक बार इसको लगेगा यार ये अजीब ही है, आपको सारे ऑप्शन सही नजर आते हैं दोस्तों, यही अजीब है। चौदह वर्षीय देविका अपने आप में पृथक स्वनियंत्रित व्यक्ति की भावना को विकसित करने का प्रयास कर रही है, वह क्या विकसित कर रही है? ऑप्शन ए नियमों के प्रति घृणा, बी स्वायत्तता, सी किशोरावस्था का अक्खड़पन, डी परिपक्वता। तो दोस्तों मैं चाहता हूं अपने उत्तर एक बार आप भी उत्तर भेजिए, मैं आपका उत्तर देखता रहता हूं। तो दोस्तों एक बार आपको लगेगा कि इसके देखिए, अगर एक प्रकार से देखिए दोस्तों, क्यों सीटीटी में बच्चे गलत करते हैं और क्या है जड़ एवं शाखा का नियम। देखेंगे जड़, मेरा जड़ एवं शाखा का नियम एक बार देखेंगे। अब देखिए दोस्तों ये लड़की क्या कर रही है कि अपने आप कर रही जैसे कोई समस्या को अपने दम पे सुलझाना चाहती है, तो यह क्या कर रही है, नियमों के प्रति घृणा कर रही है। बी खुद से स्वायत्तता क्या है, स्वतंत्रता। सी किशोरावस्था का अक्खड़पन, डी परिपक्वता। <coughs> इसमें दोस्तों देखिए दो ऑप्शन निगेटिव हैं, इसलिए उनको हटा दिया है। निगेटिव ऑप्शन आपके उत्तर कभी नहीं होंगे दोस्तों। शिक्षा हमको कातिल खूनी बनने के लिए नहीं दी जाती, एक अच्छा इंसान बनने के लिए दी जाती है। अब बचे दो ऑप्शन, स्वायत्तता एवं परिपक्वता। तो दोस्तों वो चाहती है कि मैं अपना काम, इसमें देखिए दोस्तों उत्तर आपको लगेगा कि डी है, पर ये गलत है दोस्तों। वो चाहती है कि पृथक खुद का काम खुद से कर सके, इसलिए दोस्तों देविका क्या विकसित कर रही है, फिर से कट करके दोस्तों आपको, ताकि आप स्क्रीनशॉट ले पाएं। सही उत्तर है दोस्तों स्वायत्तता, खुद से काम, अपने आप काम करने की प्रवृत्ति को विकसित कर रही है Devika. So B for Bombay is the right answer. Question number पांच, फिर से दोस्तों मजेदार क्वेश्चन देखेंगे। प्रगतिशील शिक्षा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा, वही दोस्तों कौन सा कथन जॉन डीबी के अनुसार उचित रहेगा? एक बार देखेंगे। प्रगतिशील शिक्षा के संदर्भ में कौन सा कथन जॉन डीबी के अनुसार उचित रहेगा? मैंने थोड़ा छोटा कर दिया ताकि आप देख पाओ। ऑप्शन ए, कक्षा में प्रजातंत्र का कोई स्थान नहीं होना चाहिए। बी, विद्यार्थी स्वयं ही सामाजिक समस्याओं को सुलझने में सक्षम होना चाहिए। सी, जिज्ञासा विद्यार्थियों में खुद से नहीं है, इसे बाहर से बढ़ना चाहिए, इसका बढ़ावा करना चाहिए। डी, कक्षा में विद्यार्थियों का निरीक्षण करना चाहिए, न कि सुनना चाहिए। दोस्तों सिंपल सी बात क्या है, जब प्रजातांत्रिक, याद करिए दोस्तों, बाल केंद्रित, मैंने आपको क्या बोला था कि बाल केंद्रित शिक्षा का ही एक भाग है क्या, प्रगतिशील शिक्षा। बच्चे को वास्तविक जीवन की, याद करिए पासवर्ड क्या है, सामाजिक समस्याओं का समाधान। तो दोस्तों जब प्रजातंत्र ही नहीं रहेगा तो बच्चा बोल ही नहीं पाएगा। ऑप्शन ए अब हमारे पास नहीं है। कह रहा है दोस्तों, मैंने आपको क्या बताया था कि विद्यार्थी खुद जानना चाहता है। मैंने आपको क्या बोला था कि मम्मी दाल फ्राई कर रही है, वो एक चिमटा लेकर आ रहा है, मम्मी ये क्या है? अब जरा सोचिए, क्या वो रोटी बनाएगा? नहीं, दो साल का बच्चा रोटी नहीं बनाएगा, पर वो जिज्ञासु कि यार ये क्या चीज़ है। विद्यार्थी खुद जिज्ञासु होते दोस्तों, इसलिए ये कह रहा है कि नहीं है, इसलिए ऑप्शन सी अब हमारे पास नहीं है। कक्षा में विद्यार्थियों का निरीक्षण, आप वहाँ इंस्पेक्टर बन के निरीक्षण नहीं करोगे, विद्यार्थी की सुनोगे दोस्तों। और यहाँ क्या कहा जा रहा है, सुनना नहीं चाहिए, क्योंकि दोस्तों सही बात तो यही है, पासवर्ड वही है दोस्तों। मुझे यकीन है अब आपका कॉन्फिडेंस फिर से आज इसके लिए कमेंट करेंगे क्या कॉन्फिडेंस का लेवल बढ़ रहा है। देखिए दोस्तों आपको कैच वर्ड बता दिए दोस्तों, beef Bombay is the right answer. फिर से टिक कर दिया ताकि आप इसे स्क्रीनशॉट ले पाओ कि भाई हमें विद्या, अरे गुरुजी ने समस्या सुलझाई, उससे हमको क्या लेना देना है, हमको भी तो सवाल लगाना आना चाहिए दोस्तों। तो मुझे यकीन है आप समझ गए होंगे, B for Bombay is the right answer. Question number छः, एक बार फिर से क्वेश्चन देखेंगे। एक अध्यापक ने, एक मजेदार क्वेश्चन दोस्तों, सीटीईटी के क्वेश्चन सॉल्व करने में दोस्तों मजा हमेशा आता है, तो मैं चाहता हूं एक बार देखें। एक अध्यापिका ने पाया, ध्यान से देखेंगे, कि एक विद्यार्थी वर्ग बनाने में कठिनाई अनुभव कर रहा है। उसने अनुमान लगाया कि वह हीरे का चित्र भी बनाने में कठिनाई अनुभव करेगा। इसके निम्न में से किस सिद्ध, यह विकास का कौन सा सिद्धांत पर उसने अनुमान लगाया है? मजेदार क्वेश्चन। पहला, विकास एक व्यवस्थित क्रम में होने की प्रवृत्ति से संबंध है। बी, विकास की प्रक्रिया उल्टी भी हो सकती है, मैंने उसका हिंदी सरल हिंदी कर दिया। विकास निरंतर होता है। डी, अलग-अलग लोगों के लिए विकास की प्रक्रिया अलग-अलग होती है। दोस्तों चलिए अब देखते हैं एक बार, मैं आपको इसको दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों ध्यान से देखिए, वर्ग से ही तो बना होता है हीरा। भाई हीरा कैसे बना होता है? छोटे-छोटे वर्ग हीरे पे होते हैं जिससे पूरे हीरे का निर्माण होता है। पर वह वर्ग ना होकर घन होते हैं, मतलब घन या घनाभ होते हैं, क्योंकि वो ठोस होता है। भाई वर्ग क्या है? द्विविमीय आकृति है, आप सभी जानते हैं दोस्तों। पर घन क्या है? त्रिविमीय, क्योंकि उसमें लंबाई चौड़ाई के साथ साथ मोटाई भी होती है, मतलब it's call it लंबाई चौड़ाई के साथ ऊंचाई भी होती है, सॉरी। तो दोस्तों पहले द्वि द्विविमीय आकृति सीखेगा तभी तो त्रिविमीय आकृति सीखेगा। मुझे यकीन है आप समझ रहे हैं। अर्थात विकास में क्रम, दोस्तों कैसे मैं आपको समझाता हूं, पहले ऐसे रेखा समझाओगे तब तो त्रिभुज ऐसे समझाओगे, तब सॉरी कोण समझाओगे तब तो त्रिभुज समझाओगे। कभी आपने देखा कि आपको पहले त्रिभुज पढ़ाया गया हो, फिर आपको कोण पढ़ाया गया हो, फिर आपको रेखा पढ़ाई गई हो? नहीं दोस्तों, पहले आपको रेखा पढ़ाई जाती है, फिर कोण पढ़ाया जाता है, फिर त्रिभुज। क्यों? सीखने का भी एक क्रम है दोस्तों, वरना क्योंकि हम सरल से कठिन की ओर सीखते हैं, कठिन से सरल की ओर नहीं सीखते दोस्तों। इसलिए मुझे पूरा यकीन है कि आप समझ गए हैं। कमेंट करें दोस्तों। द राइट आंसर इज, क्योंकि विकास एक क्रम में होता है, इसलिए अगर वह वर्ग नहीं बना पा रहा है तो हीरे के चित्र में ठोस घनों का प्रयोग होगा, उसे भी बना नहीं पाएगा। Let's go to question number seven. मानवीय विकास में दोस्तों वही फंडा, मैं चाहता हूं एक बार आप क्वेश्चन देख लो दोस्तों, फिर मैं ले आता हूं ऑप्शंस, तो बहुत छोटा कर देने पर आप देख नहीं पाएंगे। मान थोड़ा बड़ा करता हूं, क्वेश्चन देखें। मानवीय विकास में आनुवंशिकता और वातावरण की भूमिका के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? दोस्तों आप उत्तर जानते हैं, मैं भी उत्तर जानता हूं, आपको वही ऑप्शन लेने हैं जिनमें दोनों का प्रभाव हो। तो आप, मुझे यकीन है याद कर चुके होंगे इसे। तो मैं एक बार ऑप्शन सारे दिखाता हूँ, थोड़ा छोटा करता हूँ ताकि हम ऑप्शन को रिजेक्ट कर पाएँ आपकी सुविधा के अनुसार। तो ये रहा, अब आपको मुझे यकीन है क्वेश्चन दिख रहे होंगे। तो चलेंगे एक बार, सॉरी, तो एक थोड़ा और इसको छोटा कर दे रहा हूँ, बिल्कुल। तो अब चलेंगे दोस्तों, क्वेश्चन ले रहा हूँ। परिवेश मतलब वातावरण, वातावरण की भूमिका लगभग एक जैसी रहती है जबकि आनुवंशिकता परिवर्तित होती है। बी, व्यवहारवाद के सिद्धांत प्रायः मानवीय विकास में ज़्यादा प्रकृति की भूमिका पर आधारित हैं। सी, विकास के विभिन्न क्षेत्रों में आनुवंशिकता एवं परिवेश का सापेक्षिक प्रभाव परिवर्तनशील है। डी, भारत सरकार की विभेदात्मक प्रतिपूर्णता संबंधी नीति मानवीय विकास में प्रकृति की भूमिका पर आधारित है। अब दोस्तों अगर आप ध्यान से देखो, ये क्या कर रहा है कि परिवेश स्थिर होता है जबकि आनुवंशिकता बदलती है। दोस्तों आनुवंशिकता तो जन्म से ही निर्धारित हो जाती है, तो इसके बदलने का कोई चांस ही नहीं दोस्तों, इसलिए ऑप्शन ए तो कभी हमारे पास था ही नहीं। जबकि वातावरण बदलता रहता है, भाई आप अलग जगह गए तो आपको अलग वातावरण मिलेगा, अर्थात दोस्तों ऑप्शन ए पूरी तरह उल्टा दिया है। बी, व्यवहारवाद में क्या कर रहा है भाई, व्यवहारवाद कौन है? वॉटसन के सिद्धांत को, व्यवहारवाद के जनक कौन है? वॉटसन। उन्होंने क्या कहा कि आप मुझे एक नवजात शिशु दो, मैं उससे चोर, डॉक्टर, वकील कुछ भी बना सकता हूं। दोस्तों चोर, डॉक्टर, वकील तभी तो बनेगा जब जन्म में आनुवंशिकता का प्रभाव शून्य है, और ये क्या कह रहा है कि यह आनुवंशिकता के प्रभाव पे है दोस्तों, अर्थात दोस्तों यह वातावरण पर है न कि प्रकृति पर, इसलिए ऑप्शन बी भी हमारे पास नहीं है। सी, भारत सरकार का इससे कोई लेना देना नहीं दोस्तों, यह तो सिद्धांत है। द राइट आंसर इज गाइस कि विकास के विभिन्न क्षेत्रों में आनुवंशिकता एवं परिवेश का प्रभाव परिवर्तनशील है। कैसे आप समझिए दोस्तों, कहीं पर वातावरण हावी है तो कहीं पे वंशानुक्रम। जैसे दोस्तों अब ध्यान से सुनेंगे, मैंने आपको क्या बोला था दोस्तों कि दोनों, मैंने आपको कैसे बोला था याद करें, बुद्धि जन्मजात है, यहाँ वंशानुक्रम हावी है, पर यह प्रकट हो पाएगी कि नहीं इस पर तो वातावरण मिलने पर ही डिसाइड होगा। अर्थात दोस्तों फर्क नहीं पड़ता उत्तर क्या है। उत्तर में आपको बस ये बात ध्यान रखना है कि आपको ऐसे ऑप्शन का चयन नहीं करना है जिसमें सिर्फ दोनों में से एक है। प्लीज कमेंट करेंगे, मुझे यकीन है अब आपके लिए बहुत आसान हो चुका है। Option C was the right answer. अगला दोस्तों, समाजीकरण के संदर्भ में विद्यालयों के पास, देखेंगे एक बार, मैं चाहता हूं फिर से क्वेश्चन देखें, बड़े बड़े क्वेश्चन है दोस्तों। मैंने दोस्तों आपको समाजीकरण हमेशा बोला, समाजीकरण की परिभाषा क्या है दोस्तों, जरा आप सोचिए। समाजीकरण क्या है दोस्तों, क्या आप समाज को बदल सकते हैं? एक बार देखिए क्वेश्चन, फिर मैं ऑप्शन आपको दिखाऊंगा। समाजीकरण के बारे में क्या सही है दोस्तों? आप दोस्तों नहीं बदल सकते समाज को, आपको खुद को समाज के अनुसार बदलना होगा। भाई समाज लाखों करोड़ों सालों से चला आ रहा है, आप आज पैदा हुए हो तो आप समाज को नहीं बदल सकते, आपको खुद को समाज के अनुसार ढालना होगा। तो अब इस बात को ध्यान में रखते हुए एक बार ऑप्शन देखेंगे। पहला तो क्या रहेगा सामाजिक पाठ्यक्रम, सामाजिक स्तर के पाठ्यक्रम में क्या क्या रहेगा, देखेंगे ऑप्शन ए। चलिए ऑप्शन ए देखते हैं। बलात्मक अधिगम चिंतन समकक्ष साथियों एवं अध्यापक की अनुकृति द्वारा विशेष रूप से अपनाया जाने वाला व्यवहार। बलात्मक समझ रहे हैं, लाठी वाठी मार के सिखाना। बी, अंतःक्रिया या सामग्री द्वारा शिक्षकों के प्रस्तुत किए जाने वाले सामाजिक भूमिकाओं से संबंध अनौपचारिक संकेत। बी, परिवारों के माध्यम से विद्यार्थियों का समझौतापूर्ण व प्रतिरोधात्मक समाजीकरण। बी, मूल्यों एवं अभिवृत्तियों का शिक्षण एवं आकलन। तो दोस्तों आप समझ ही गए होंगे, अंतःक्रिया व सामग्री द्वारा, ध्यान से सुनेंगे दोस्तों, शिक्षण से थोड़ी समाजीकरण आएगा दोस्तों। हमें क्या कह रहा है, ध्यान से देखेंगे, समाजीकरण के संदर्भ में विद्यालयों के पास एक प्रच्छन्न पाठ्यचर्या विद्यमान रहती है, जिसमें क्या होगा दोस्तों? तो दोस्तों इसका उत्तर है अंतःक्रिया व सामग्री द्वारा विद्यालयों में प्रस्तुत किए जाने वाले सामाजिक भूमिकाओं से जुड़े अनौपचारिक संकेत दोस्तों। So the right answer is, देखिए दोस्तों सिंपल सी बात है, जब समाजीकरण की बात करेंगे तो निश्चित ही इसका उत्तर होगा समाज से जुड़े तथ्य। So the right answer is guys B Bombay. Question number नौ, निम्न में से कौन सा सिद्धांत, ध्यान से देखेंगे, निम्न में से कौन सा सिद्धांत पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत से नहीं निकाला जा सकता? मतलब दोस्तों कहने का अर्थ क्या है, इसमें चार कथन हैं और दोस्तों कौन सा पियाजे के अनुसार सही नहीं है। ऑप्शन ए, विद्यार्थी की अधिगमनात्मक तत्परता के प्रति संवेदनशीलता। बी, वैयक्तिक भेदों की स्वीकृति। सी, खोजपूर्ण अधिगम। डी, शाब्दिक शिक्षण की आवश्यकता। मुझे यकीन है दोस्तों आपको ये बताने की भी जरूरत नहीं कि इसका उत्तर क्या है।
दोस्तों उसने क्या कहा कि बच्चे को लाठी मार के मत सिखाइए। अब बच्चा सोने जा रहा है, बच्चा नींद के मारे गिर रहा है, नहीं भाई मैं सो जाऊंगा, आप पांच लाठी उसको मारे, बैठ पढ़ गधा, ऐसे में कोई नहीं पढ़ेगा। बच्चे का पढ़ने के लिए रेडी रहना जरूरी है दोस्तों, इसलिए ऑप्शन ए पूरी तरह सही है, वह हमारा उत्तर नहीं है। वैयक्तिक, भाई पियाजे ने क्या कहा, मंदबुद्धि बच्चे को 99% लाने का टारगेट देना गलत है, अंतरों को स्वीकार करना है दोस्तों, यही तो है वैयक्तिक विभिन्नता का सम्मान करना। खोजपूर्ण अधिगम, उन्होंने क्या कहा कि बच्चा नन्हा वैज्ञानिक है, ढूंढ रहा है जानकारी कहाँ है। किताबी शाब्दिक शिक्षण क्या है दोस्तों, रटा रटाया, जो किताब में लिखा है भैया थ्री इडियट्स मशीन की परिभाषा दीजिए, उन्होंने रट्टा मार के चतुर रामलिंगन ने एक परिभाषा दे दी दोस्तों। तो दोस्तों वह हमारा नहीं है उत्तर, केवल किताबी शिक्षण की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हमारा उत्तर है नहीं निकाला जा सकता। So D for Denmark is the right answer दोस्तों। और अब चलेंगे क्वेश्चन नंबर दस, फिर से एक मजेदार क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा कोहलबर्ग के नैतिक विकास के चरणों का लक्षण है? मतलब आपको चार कथन दिए जा रहे हैं, आपको बताना है कि कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार कौन सा सही है। ऑप्शन ए चरणों का परिवर्तनशील अनुक्रम, बी विभिन्न चरण अलग अलग प्रत्युत्तर है न कि सामान्य प्रतिमान, सी सभी संस्कृतियों से संबद्ध चरणों की सार्वभौमिक श्रृंखला, डी विभिन्न चरण एक गैर पदानुक्रमित सिद्धांत में आगे की ओर बढ़ते हैं। अब जरा सोचिए दोस्तों, पहला चरण क्या है? पूर्व नैतिकता, उसमें क्या पाया जाता है? अहम केंद्रित स्वार्थीपन और दंड और आज्ञा पालन। जरा सोचिए दोस्त, परिवर्तनशील का अर्थ आप समझ पा रहे हो? अब चरण तीन को चरण एक पर ले जाओगे, क्या वो अर्थ दे पाएगा? नहीं, अर्थात यह पूरी तरह गलत है, चरणों को बदला नहीं जा सकता, अर्थात परिवर्तनशील नहीं है। देखिए दोस्तों, आपको व्याख्या दे रहा हूं, बताएं कैसा लगा। अर्थात ए हमारे पास नहीं है। विभिन्न चरण अलग अलग, दोस्तों हर चरण का एक सामान्य निष्कर्ष है, न कि वो अलग अलग उत्तर हैं, तो बी भी नहीं है दोस्तों। डी देखेंगे, प्रत्येक चरण का कोई क्रम नहीं है, बिना क्रम के ही आगे बढ़ते हैं। क्या दोस्तों आपने इसको बिना क्रम का पढ़ा है? क्या आप चरण तीन लिखोगे फिर चरण दो लिखोगे फिर चरण एक लिखोगे? नहीं दोस्तों, पहले आप पूर्व पारंपरिक अवस्था लिखोगे, फिर पारंपरिक अवस्था लिखोगे, फिर उत्तर पारंपरिक अवस्था लिखोगे, अर्थात बिना क्रम के कुछ भी आगे नहीं बढ़ता। The right answer is guys C. पूरी तरह से मुझे यकीन है क्या कि आप सभी, मैंने दोस्तों आपको शर्मा जी के बेटे का उदाहरण कैसे देता हूं। सार्वभौमिक अर्थ क्या है? जो दुनिया के हर संस्कृति में लागू हो। सिद्धांत किसने दिया है? कोहलबर्ग ने दोस्तों। कोहलबर्ग मूल निवासी कहाँ के थे दोस्तों? जर्मनी के। बाद में यद्यपि वो अमेरिका में रहे दोस्तों, पर यह पूरे विश्व पर लागू हो रहा है क्योंकि यह सार्वभौमिक है दोस्तों, और यह सभी संस्कृतियों पर लागू होता है। So the right answer is C for Chennai. कैसा लगा दोस्तों, एक बार देखेंगे क्वेश्चन नंबर ग्यारह।
शिक्षण का विकासात्मक परिप्रेक्ष्य शिक्षकों से क्या मांग करता है? देखिए दोस्तों, अब यहीं पे दोस्तों मैं तो इवन कह रहा हूं कि इसका ऑप्शन भी अभी मैंने भी नहीं देखा है, आपने भी नहीं देखा है दोस्तों। देखिए दोस्तों, विकासात्मक का अर्थ क्या है? जो लगातार विकासशील है उसे विकासात्मक कहते हैं। मतलब कि ऐसा कोई शिक्षण नहीं है जो फिक्स है। भाई 1970 में हमने शिक्षण का एक मॉडल बनाया और इसको 2070 तक भविष्य में यूज कर रहे हैं। दोस्तों हर एक नया बच्चा शिक्षक के लिए एक नया चैलेंज होता है, अर्थात बच्चे की ज़रूरत के अनुसार हमें अपने शिक्षण के तरीकों को क्या करना चाहिए, बदलना चाहिए। तो चलिए एक बार क्वेश्चन देखते हैं। शिक्षण का विकासात्मक परिप्रेक्ष्य शिक्षकों से क्या मांग करता है? मुझे यकीन है आप इस व्याख्या से उत्तर समझ गए होंगे, अब तो आपके उत्तर भी आने लगे हैं। पहला, कठोर अनुशासन बनाए रखें। अभी ऑप्शन तो पढ़ने भी लायक नहीं है क्योंकि बच्चे अक्सर प्रयोग करते हैं। बी, विकासात्मक कारकों के ज्ञान के अनुसार अनुदेशन युक्ति को अनुकूलन करें। बी, विभिन्न विकासात्मक अवस्था वाले बच्चों के साथ समान रूप से व्यवहार करें। डी, इस प्रकार अधिगम कराएं जिससे कि परिणाम केवल संज्ञानात्मक क्षेत्र में ही हो। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। कठोर दंड, दोस्तों पहले ही ऑप्शन से आप समझ ही गए होंगे, लाठी मारने से कोई अधिगम नहीं होता, ए हमारे पास नहीं है। बी कह रहा है कि अलग अलग अवस्था वाले बच्चे के साथ समान व्यवहार करें। अब दोस्तों कक्षा एक के बच्चे को और कक्षा बारह के बच्चे को क्या एक ही तरह पढ़ाओगे? क्या कोई अंतर ही नहीं उनमें? अर्थात यह वैयक्तिक विभिन्नता का आनंद है। सी भी हमारे पास नहीं है। इस प्रकार अधिगम कराएं केवल संज्ञानात्मक विकास हो भैया, तो भावात्मक याद करिए दोस्तों, ब्लूम की टैक्सोनॉमी आपको पढ़ाया सुपर टीटी में, संज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक तीनों पक्ष विकसित होने चाहिए, अर्थात ये बहुत संकुचित हो गया। तो दोस्तों वही है, जैसा बच्चा उसी के अनुसार शिक्षण को डाल लें। देखिए विकासात्मक कारकों के ज्ञान के अनुसार अनुदेशन की युक्तियों का अनुकूलन करें। कैसे समझाता हूं। कक्षा एक के बच्चे के लिए खेल विधि का प्रयोग करें, पर अब बीए वाले को पढ़ा रहे हो तो भाषण भी चलेगा, अर्थात जैसा बच्चा वैसा शिक्षण। मुझे यकीन है दोस्तों आप समझ गए हैं। B Bombay is the right answer. और अब चलेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारह, विद्यार्थी तब तक नहीं सीख सकते जब तक, फिर से दोस्तों बाल केंद्रित शिक्षा। देखिए दोस्तों आप क्या देख रहे हो कि मैं आपको थोड़ा यहाँ बता दूं, मैं लगातार लेक्चर्स में बताता हूँ, आजकल थोड़ा सा व्याख्या पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ। मेरी एक ट्रिक समझिए दोस्तों, मैंने आपको बोला था सीटीईटी के लिए सबसे बड़ी ट्रिक है बाल केंद्रित शिक्षा। मतलब आप चाहे कोई भी प्रश्न हल कर रहे हैं, फर्क नहीं पड़ता, पर उसमें एक ट्रिक जरूर ट्राई करिएगा, क्या वह बाल केंद्रित शिक्षा का हनन तो नहीं है। अब देखते कैसे, विद्यार्थी तब तक नहीं सीखते जब तक क्या, पहला, उन्हें शिक्षा के सामाजिक उद्देश्यों के अनुरूप न पढ़ाया जाए। बी, उन्हें यह पता न हो कि उन्हें पढ़ाए गए हैं निकट भविष्य में क्या यूज है। सी, वे सीखने के लिए तैयार न हो। डी, दैनिक आधार पर उनके माता-पिता उनके सीखने के बारे में नहीं पूछेंगे। तो चलिए दोस्तों, मुझे यकीन है वैसे उत्तर तो आप समझ ही गए होंगे।
उन्हें सामाजिक उद्देश्यों के अनुरूप न पढ़ाया जाए। आपको ये लगेगा दोस्तों कि यही है उत्तर, इसके सारे ऑप्शन दोस्तों बहुत मजबूत हैं। आपको लगेगा नहीं यार प्रगतिशील शिक्षा के अनुसार। बी, उन्हें यह पता ना हो कि पढ़ाया गया भविष्य में, दोस्तों ये भी जरूरी है कि भाई भविष्य में जो हम पढ़ रहे हैं किस काम, अर्थात ऑप्शन बी भी आपको सही नजर आएगा। सी, दैनिक आधार पर माता पिता पूछे, ये भी ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों क्या आप, अब अगर आप ध्यान से देखिए, मेरे लिए नियम आ गया, कौन सा नियम? मेरा वही नियम, समानता का नियम। ऑप्शन ए, बी और डी तीनों उतने ही मजबूत हैं। तो दोस्तों जरा सोचिए कि ऑप्शन ए को जितना मजबूत है उतना ही तो बी भी है भाई। अगर सामाजिक आवश्यकता जरूरी है तो ये भी तो जानना जरूरी है कि हम जो पढ़ रहे हैं वो भविष्य में किस काम आएगा। तो दोस्तों इसलिए समान होने के कारण ये सारे के सारे क्या हो जाएंगे, रिजेक्ट। और ऑप्शन सी पर दूसरा अपना नियम दिखा रहा हूं, जड़ एवं शाखा का नियम। क्या दोस्तों सामाजिक उद्देश्यों की भी पूर्ति है, ठीक है, भविष्य में जरूरी भी है, माता पिता भी जाने, पर बच्चा तो तभी सीखेगा जब वह सीखने के लिए क्या हो, तैयार हो। अर्थात दोस्तों जड़ और शाखा का नियम क्या है कि अगर ऑप्शन सी हम टिक कर देते हैं तो ए और बी और डी अपने आप ऑप्शन सी में आ जाएंगे, क्योंकि इन तीनों की शिक्षा तभी तो दी जा सकती है जब हम सीखने के लिए तैयार हों। अब भाई एक बच्चा एक घंटे पहले सोया है, अब उसको दो लाठी मार के उठाओ, ए उठ, पूरी किताब आज रटनी है। अरे दोस्तों नींद में थोड़ी सीखेगा, सीखने के लिए उसका तैयार होना भी जरूरी है, क्योंकि यही शिक्षण है किसका, बाल केंद्रित शिक्षा का। मुझे यकीन है दोस्तों आप समझ गए हैं। सामाजिक अधिगम का सिद्धांत निम्नलिखित में से किस घटक पर बल देता है? दोस्तों सामाजिक अधिगम का सिद्धांत कह रहा है किस घटक पर बल देता है, देखेंगे। ऑप्शन ए प्रकृति पर, बी पोषण पर, सी अनुकूलन पर, डी पास संशोधन पर। दोस्तों सामाजिक अधिगम का सिद्धांत क्या कहता है कि भैया वातावरण में, समाज में ही अनुभव होगा। भाई वो क्या कहता है कि हमें समाज से ही सारा ज्ञान प्राप्त होता है। सामाजिक अधिगम का सिद्धांत किसने दिया है दोस्तों? सामाजिक अधिगम का सिद्धांत दिया है अल्बर्ट बंडूरा ने। दोस्तों वो क्या कहता है कि हमें सामने वाले के अनुसार सीखना है। तो दोस्तों यह तो तभी संभव है जब बंदा कहाँ हो, वातावरण में हो, समाज में हो। So the right answer is guys, मैंने आपको क्या बोला था, प्रकृति और पोषण का बदला हुआ नाम क्या है, वंशानुक्रम एवं वातावरण। कहते क्या है कि भाई इस आदमी की प्रकृति यही है, इसको बदला नहीं जा सकता। और पोषण दोस्तों वातावरण से आता है, हम अपना भोजन खुद थोड़ी बना सकते हैं। हमें भाई ठीक है, कहीं ना कहीं आप सोच रहे हो कि नहीं यार पोषण माता के गर्भ में कैसे होता है, तो माता तो वातावरण से पोषण ले रही है, तभी तो आपका पोषण हो रहा है दोस्तों। So the right answer is B for Bombay. मुझे यकीन है दोस्तों आप समझ गए हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मनोसामाजिक सिद्धांत में किस पर बल देता है? दोस्तों मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत आपने सुना होगा, एक फ्रायड के शिष्य आपने इसे बीटीसी में पढ़ा है, एरिक एरिक्सन, आपने उनका नाम सुना होगा। तो ऑप्शन ए उद्दीपन अनुक्रिया, लिंगी प्रस्तुति स्थित, बी उद्यम के मुकाबले में हीनता, सी क्रिया प्रसूत अनुबंधन। आ, मुझे बड़ी हंसी आती दोस्तों, आपको थोड़ा बता दूं, आ, किसी दिन आपको ये बहुत इसमें दोस्तों लिख लीजिएगा, इसमें आठ चरण हैं दोस्तों। कितने चरण हैं? आठ। बड़े ही मजाकिया हैं दोस्तों। तो इसमें जो चरण मैच करता है दोस्तों क्रिया, अब देखिए दोस्तों वैसे ही उद्दीपन अनुक्रिया थॉर्नडाइक रिजेक्टेड, लिंग पूर्वाग्रह प्रस्तुति बी रिजेक्टेड, क्रिया प्रसूत अनुबंधन स्किनर रिजेक्टेड। अब बचा कौन दोस्तों? C is the right answer. उद्यम के मुकाबले हीनता स्तर पर क्या है आपको दिखाऊं दोस्तों, जब भी मुझे याद आती इसकी हंसी आती, आप भी अब हंसने वाले हैं दोस्तों। जो मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत है जो दिया है एरिक एरिक्सन ने, इसमें हर चरण में दो पॉइंट होते हैं, एक जो वांछनीय है, दूसरा जो वांछनीय नहीं है। क्या उन्होंने कहा क्या होता है उद्यम बनाम हीनता बोलते हैं। जैसे इंडिया पाकिस्तान के मैच को आप कहते हो इंडिया वर्सेस पाकिस्तान, वैसे इसे बोलते हैं इंडस्ट्री। उद्यम का एक नाम है दोस्तों लेबोरियस को, हार्ड वर्किंग को इंडस्ट्रियस भी कहते हैं। तो इंडस्ट्री वर्सेज इंफीरियरिटी अर्थात उद्यम बनाम हीनता। क्या उन्होंने कहा दोस्तों, जैसे दो विद्यार्थी, ध्यान से देखें कौन सा व्यवहार कब चलेगा सुनिए। जैसे दो विद्यार्थी दोस्तों कठिन परिश्रम करते हैं और दोनों को लगता है कि हम नाइन्टी परसेंट लाएंगे। अब दोस्तों एक नाइन्टी परसेंट लाया और एक एग्जाम के दिन बीमार हो गया, सिक्सटी परसेंट लाया। दोस्तों वो बेचारा एक तो और भाई मेहनत करने के लिए प्रेरित होगा क्योंकि उसकी मेहनत रंग लाई, दूसरा बीमार होने के कारण तीस परसेंट कम लाया, वह थोड़ा सा हीन भावना का शिकार होगा। तो आपको वांछनीय क्या है? उद्यम, न कि हीनता। तो दोस्तों यह एक चरण है उसका। So the right answer is C. मैं कभी आपको दोस्तों इसको लूंगा तो C for Chennai is the right answer. और अब चलेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर पंद्रह। यह तथ्य कि बच्चों को सांस्कृतिक रूप से प्रासंगिक ज्ञान की आवश्यकता होती है निम्नलिखित में से किस व्यक्ति से संबंधित है? Option A Charles Darwin, option B B F Skinner, option C Urie Bronfenbrenner, option D Lev Vygotsky. तो दोस्तों डार्विन बायोलॉजी के हैं, नहीं चलेगा दोस्तों। स्किनर ने व्यवहार के अनुकूलन पर जोर दिया है, आर एस सिद्धांत नहीं चलेगा। यूरी ब्रॉनफेनब्रेनर ने एक वातावरण का सिद्धांत दिया है दोस्तों, पर वो इससे मैच नहीं खाता। दोस्तों बच्चे को सामाजिक और सांस्कृतिक रूप से, मतलब दोस्तों अधिगम समाज से अलग कुछ भी नहीं है, यह दोस्तों एक ही आदमी कह सकता है और आप अच्छी तरह से जानते हो वो शख्स कौन है। वो शख्स है लेव वाइगोत्स्की। बच्चे सामाजिक अंतःक्रिया द्वारा सीखते हैं। यह किसने कहा? लेव वाइगोत्स्की ने। उसने कहा बच्चे अपने समवयस्कों के साथ अंतःक्रिया करके सीखते हैं दोस्तों। तो मुझे दोस्तों पूरा यकीन है कि आप इसे समझ गए हैं। तो आज की प्रैक्टिस में दोस्तों बहुत ही ज़्यादा चैलेंजेस थे। आज की प्रैक्टिस में आपने क्या स्कोर किया और कितना मैं समझा पाया हूँ, इस पर प्लीज़ एक कमेंट करेंगे। आज को जो मेरे तरफ से आपको रिक्वेस्ट है कि आप कमेंट करें कि आज की प्रैक्टिस के लेवल में कितना आप समझ पाए हैं और पंद्रह में से आप कितना स्कोर कर पाए हैं। प्लीज़ मैंने अपने तरफ से धुआंधार व्याख्या देने की कोशिश की है। मैं चाहता हूँ प्लीज़ आप कमेंट करें और मुझे बताएं कि आज यह कैसा रहा। तो with this I R P Mishra would like to close you guys. Thank you, thanks a lot, good night guys.